Hello students, welcome to Mind Nurture. मैं हूं कृष्णा। कैसे हैं आप सब लोग? मस्त, बढ़िया। तो चलो स्टार्ट करते हैं आज हम लोग social pharmacy का चैप्टर नंबर 1 और उसका lecture number 1, introduction to social pharmacy, जिसमें आज हम लोग देखने वाले हैं डेफिनेशन social pharmacy की, स्कोप के बारे में समझेंगे, social pharmacy as a discipline यानी कि एज ए सब्जेक्ट, इसका scope in improving the public health, public health को क्या कहते हैं इंप्रूव करने के लिए इसका क्या स्कोप है, and role of pharmacist in public health, और फार्मासिस्ट का एक पब्लिक हेल्थ में क्या रोल हो सकता है। तो आओ स्टार्ट करें। बहुत सिंपल सी बातें हैं, बेसिक सी बातें हैं, ठीक है। कुछ भी चीज़ यहाँ पर क्या है, टफ नहीं है, थोड़ा सा दिमाग लगा लोगे तो चीज़ें बड़े आराम से हो जाएंगी। सोसाइटी की अच्छाई के बारे में सोचो, मेडिसिन को लेते हुए हो गई social pharmacy, ठीक है। तो देखो सोशोलॉजी पर तो समझेंगे सोशोलॉजी क्या होती है। Sociology refer to behaviour form of social action. हम लोग समाज में हमारा एक्शन कैसा होता है, ठीक है ना, that is sociology. Sociology is study of social life, social change, हम लोग कैसी जिंदगी जी रहे हैं, क्या बदलाव आते हैं हमारी जिंदगी में, and the social cause and consequence of human behaviour, ठीक है ना। सोशल कॉज और कॉन्सिक्वेंस, ह्यूमन बिहेवियर के जो परिणाम, ह्यूमन बिहेवियर के जो परिणाम होते हैं जिसकी वजह से सोशल कॉज, जो समाज पर उसका असर पड़ते हैं, वो सब स्टडी करते हैं हम लोग यहाँ पर। Action of human that influence the society, इंसान का कोई ऐसा एक्शन जो सोसाइटी के ऊपर असर डाले, तो वो सब चीजें समाज को लेकर आ जाती है, तो that is called sociology. अब social pharmacy, जब समाज हमको समझ में आ गया तो फार्मेसी को समाज से जोड़ दें अगर हम लोग, तो क्या हो जाएगा। देखो तो कह रहा है social pharmacy define as the science, ये एक ऐसी साइंस है which deals with the social aspect of the profession of pharmacy. एक फार्मेसी, एक दवाइयां, ठीक है ना, फार्मेसी क्या होती है, जहां दवाइयां दी जाती हैं और वहां पर जो इंसान बैठा हुआ है एज अ फार्मासिस्ट, उसकी समाज के प्रति क्या जिम्मेदारी बन जाती है, ठीक है ना। एक फार्मेसी की, फार्मेसी जो कि एक सिस्टम है, उसकी सोशल समाज के लिए क्या उसके पहलू हैं, किस तरह से देखा जाएगा, ठीक है ना। तो यहां पर हम लोग क्या कर दिया, फार्मेसी का साइंस को अप्लाई करवा दिया सोसाइटी पर, ठीक है ना। तो बन गई हमारी क्या, social pharmacy. It is defined as a discipline that deals with the medicine role, है ना। अब एग्जैक्ट बात हम भाषा में बात करें तो ये एक डिसिप्लिन है जो डील करती है दवाइयों के role by considering the social, scientific and humanistic perception. दवाइयों का रोल क्या होगा एक समाज के ऊपर अगर हम देखें, ठीक है, क्या कंसिडर करना हमें, समाज, साइंटिफिक चीजें और ह्यूमनिस्टिक मानवता को देखते हुए एक दवाइयों का क्या रोल है एक समाज के ऊपर, वही सब बातें होने वाली है यहाँ पर, ठीक है ना। Define as a discipline that deals with the medicine role, दवाइयों का रोल क्या है, ठीक है ना। या science deals with the social aspect, सामाजिक पहलू क्या होंगे of the profession of pharmacy, pharmacy के सामाजिक पहलू क्या होंगे।
ठीक है, तो ये डेफिनेशन होगी। स्कोप ऑफ social pharmacy, तो स्कोप पता ही है क्या होता है। स्कोप का मतलब वो चीज, यानी कि social pharmacy जहां पर काम करेगी, कहीं पे लागू होती हो, या social pharmacy किसी को कंट्रोल कर रही है, ठीक है ना। यानी कि जहां कहीं पे social pharmacy लागू हो जाती है वह उसके स्कोप के अंदर आ जाएगा। जैसे कि adequate use of medicine, social pharmacy सामाजिक तौर पर बताया जाएगा कि इंसान को कि कौन सी दवाइयां कैसे ली जानी है और कौन सी दवाइयों को साइड इफेक्ट होंगे वगैरह वगैरह। Provide evaluation and selection of drugs और मेडिसिन, ठीक है ना। समाज को देखते हुए हमें दवाइयों का एवोल्यूशन करना है और ड्रग्स और मेडिसिन को सिलेक्ट करना है कि कौन सी दवाइयां ज्यादा बेटर हैं समाज के लिए। It provide cost effective treatment और थेरेपी। भाई क्योंकि समाज में हर कोई इंसान अमीर तो है नहीं, कुछ लोग गरीब भी हैं, तो हमको क्या देखना पड़ता है, कॉस्ट इफेक्टिवनेस, सस्ती दवाइयां अवेलेबल हो हर किसी के लिए। It identifies the behaviour and psychology of patient. Patient का बिहेवियर क्या है, उसकी साइकोलॉजी क्या है, यहां पर उसको भी समझा जाता है। It provide information of drugs, obviously बात है ड्रग की इंफॉर्मेशन देना ही देना है। सेफ्टी एडमिनिस्ट्रेशन, सेफ्टी का भी ध्यान रखना है, ठीक है। It provide education and training for medical professionals, जो मेडिकल प्रोफेशनल्स हैं उनको एजुकेट करना है, ट्रेन करना है, किसके रेस्पेक्ट में, किसके एस्पेक्ट में, सोशल समाज के रेस्पेक्ट में। It create awareness about the knowledge and use of medicine. ये जो है हमारे पास क्या स्कोप है social pharmacy का, ये सामाजिक तौर पे अवेयरनेस फैलाता है, क्या नॉलेज फैलाता है मेडिसिन के बारे में। जैसे कि छोटी सी बात करें अगर हम लोग कि जो कई सारी दवाइयाँ होती हैं, जैसे कि हमारे दो फैमिली प्लानिंग इस टाइप से जो चीज़ें आई थी, गर्भ निरोधक गोलियाँ आई थी, ये सब क्या था, प्रचार हो रहा था ये, है ना, जब पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा बढ़ रही थी, तो ये सब किसके अंदर आ जाती हैं, social pharmacy कैटेगरी के अंदर चीज़ें आ जाती हैं। बात समझ में आ रही है ना। Social pharmacy as a discipline, यानी कि social pharmacy as a branch of knowledge और सब्जेक्ट, सब्जेक्ट के तौर पर अगर इसे हम देखें या नॉलेज के बेस पे हम समझें, इन the beginning शुरुआत की बात करें तो social pharmacy related to social distribution of drug. यहां केवल यह समझा जाता था सामाजिक तौर पे जो दवाइयां वितरण की जा रही हैं, बांटी जा रही हैं, वही है social pharmacy, ठीक है। एंड फार्माको एपिडेमियोलॉजी, दो पहलू होते थे शुरुआत में इसके, ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन और फार्माको एपिडेमियोलॉजी, है ना, यानी कि the study of the utilization and effect of drug in the large number of people to see the probability of beneficial effect of a drug in a population and the probability of adverse effect. दो चीजें थी शुरुआत में social pharmacy के अंदर, ड्रग का डिस्ट्रीब्यूशन और ड्रग का इफेक्ट देखना कि वो फायदेमंद है नुकसानदायक है एक किसी बड़ी सी पॉपुलेशन के अंदर, समाज के अंदर। क्लियर है? Social pharmacy consist of all social factor, यहाँ सारे सोशल फैक्टर कंसीडर किए जाते हैं that influence medicine use such as medicine के यूज में जो भी चीज समाज में मतलब मेडिसिन के इस्तेमाल को लेकर जो भी चीज समाज में है वो सारी चीजें यहाँ पर कंसीडर की जाती हैं। जैसे कि medicine and health related belief, मान्यताएं, लोग कहते हैं ना कि जैसे कि पहले शुरुआत में काफी सुना होगा, लोग पोलियो की दवा नहीं पिलाते थे गाँव में, कहते थे नहीं ये नहीं ये, मतलब एक अंधविश्वास सा फैला हुआ था कि पोलियो की दवा नहीं पिलाएंगे, ठीक है ना। दवाइयों को लेकर कुछ एटीट्यूड होता है, कुछ लोग कहते हैं हम तो दवाइयां खाएंगे ताकत मिलती है हमें, ठीक है। एथिक्स क्या इस्तेमाल कर रहे हैं कि ऐसे बेवजह खा रहे कि क्या कर रहे हैं। दवाइयों को लेकर बिहेवियर क्या है, कुछ लोग कहते हैं अरे यार एक खा लो ठीक हो जाएगा, एक कहता है नहीं पूरा कोर्स करेंगे भैया हम तो, तब डॉक्टर ने जैसा कहा है। एक कहता है अरे दो खुराक में सही होगा, तीसरी खुराक नहीं खाएंगे हम। क्या बिहेवियर है, रेगुलेशंस पॉलिसीज क्या आ रही हैं दवाइयों को लेकर के सामाजिक तौर पे। तो ये सारी चीजें हमारे सोच में सब कुछ सामाजिक तौर पे जोड़ दिया गया है ना। तो अब देखो कितना मतलब चीज है, अब तुम लोग को खूब पता ही वाली बातें कि कुछ लोग क्या बोलते हैं कि खुराक दे दी डॉक्टर ने 3 दिन की 4 दिन की, 2 दिन में ठीक हो गया इंसान, फिर खा ही नहीं रहा, फेंक दी दवाई उसने। एक इंसान है, डॉक्टर ने कहा 5 दिन 2 दिन में ठीक हो गया, उसके बाद भी खा रहा है उसको। ये क्या है हमारा बिहेवियर, ये तो पता ही आपको इस तरह होता है। तो ये सारी चीजें जोड़ी गई हैं यहाँ पर, ठीक है, कहीं ना कहीं सब्जेक्ट के तौर पर आ गया ये। Social pharmacy reflect a broad recognition that, ये एक बहुत बड़ा ब्रॉड एक तरह से पहचान है इसकी। फार्मेसी not only supplying, ये एक अपने आप में बहुत बड़ी चीज है, केवल इसका काम सप्लाई ऑफ मेडिसिन नहीं है, advice to public but also maintain, ठीक है ना। क्या कह रहा है ये, इसका एक बहुत बड़ा टर्म ब्रॉड रिकॉग्निशन है that pharmacy not only supplying medicine advice to public, है ना, सप्लाई करना एडवाइस करना ही नहीं, but maintain social relationship with public to prevent decay and anarchy in society, ठीक है। दवाइयों देखिए डिके मतलब होता है कोई चीज खत्म हो जाना, और एनार्की मतलब अराजकता फैल जाना, एक अफरा तफरी से मच जाना। कहीं ना कहीं सोशल फार्मासिस्ट जो है वो एक मेंटेन किया हुआ है रिलेशनशिप बिटवीन पब्लिक एंड, एक तरह से कह लो कि एक तरफ ऐसा समझ लो, एक तरफ दवाइयां हैं, एक तरफ पब्लिक है, पब्लिक अनजान है इन दवाइयों से, बीच में हम फार्मासिस्ट हैं, वो समझाता रहता है कि ये दवाई ऐसी है, ये दवाई ऐसी है, इसका इस्तेमाल मत करो, ये दवाई मत लो। तो कहीं ना कहीं दोनों के बीच में लिंकअप बना हुआ है ये। अगर ये लिंकअप बीच में हटा दिया जाए, हमें कोई ज्ञान ना हो तो पता चला बस फिर तो आदमी क्या है, कई बार आदमी सुनी सुनाई बातें आता है, फिर आगे फार्मासिस्ट से सलाह लेता है, फिर आगे कोई दवाइयों को ले रहा है, तो कहीं ना कहीं एक लिंक मेंटेन करता है ये, ठीक है ना। But also maintain a social relationship, एक सोशल रिलेशनशिप मेंटेन करता है किसके साथ, पब्लिक के साथ, ताकि डिके और एनार्की ना हो जाए सोसाइटी में, है ना, सोसाइटी में बर्बादी सी ना फैल जाए। आगे आते हैं, now it involve more than mapping drug use in the population, ठीक है ना। अब यहां पर ड्रग मैपिंग से involve more than mapping drug use in the population. अब इसके अंदर इन्वॉल्व है मैपिंग ऑफ ड्रग से ज्यादा। मैपिंग ऑफ ड्रग क्या होता है, जो मैपिंग ऑफ ड्रग है, देखो समझो क्या बातें हैं। ड्रग मैपिंग या डिजीज, डिजीज और drug mapping is the process to map all known disease genes. Map करने का मतलब सारी जीन्स को पहचान लेना, कौन कौन से जीन्स बीमारी पैदा करने वाले हैं। And all known drugs target against, ठीक है ना। और वो सारे ड्रग्स जो उसके खिलाफ काम करेंगे, all KEGG, Kyoto encyclopedia of genes and genomes, ठीक है ना, एक नाम है, पाथवे मैप, ठीक है। ये एक तरीका है जिससे हम लोग क्या करते हैं, ड्रग की मैपिंग करते हैं। This is site mapping result of the, this is the mapping result of the Alzheimer's disease pathway map which reveals relationship with the other neurology degenerative disease। यानी कि इस मैपिंग की हेल्प से ही हम लोगों ने क्या कर पाया था, अल्जीमर डिजीज और जो दूसरी न्यूरो डिजेनरेटिव डिजीज थी उनके बारे में कोरिलेट कर पाया था, उनकी मैपिंग कर पाए थे, पता कर पाया था और फिर ट्रीटमेंट को ईजाद कर पाया था। तो कहीं ना कहीं मैपिंग इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, बस यहाँ पर एक लाइन आ गई है, now it involve more than mapping drug use in the population. ये एक ड्रग मैपिंग से भी ज्यादा बड़ी चीज है क्या, social pharmacy, ठीक है ना, केवल इसीलिए नहीं है। तो मैपिंग ऑफ ड्रग को मैंने यहाँ समझाने की कोशिश की है, ये अगर याद ना हो तो छोड़ देना। ड्रग मैपिंग क्या होता है मैंने समझाने की कोशिश की है। ड्रग मैपिंग कुछ नहीं है, हम पता लगाते हैं कौन कौन से जीन्स डिजीज पैदा कर सकते हैं और उनके खिलाफ कौन कौन सी दवाइयां काम करेंगी, इतने बात ध्यान रख लेना केवल बस, ठीक है। अल्जीमर डिजीज का जो पाथवे था वो भी हमने इसी से पता लगाया था कि किस तरीके से ये बीमारी फैलती है और कौन सी दवाइयां इसमें एक्ट करेंगी। Level of organisations and the discipline involve in pharmaceutical education. Pharmaceutical तो पता ही चल गया क्या होता है। अब इसमें ऑर्गेनाइजेशन की बात करें तो देखो हम लोग बायोस्फीयर सबसे ऊपर आता है, atom, molecule, cell, organ, person, इंसान आ गया, ग्रुप आ गया, फैमिली आ गया, फिर कम्युनिटी है, फिर कल्चर है, नेशन है, फिर बायोस्फीयर है। ऑर्गन लेवल तक की बात करें अगर तो यहाँ पे केमिस्ट्री और बायोलॉजी चलती है, इसी को हम नेचुरल साइंस कहते हैं, ठीक है। फिर ऑर्गन से लेकर के फैमिली तक आ जाए तो क्लिनिकल फार्मेसी, ऑर्गन के ऊपर ट्रीट होता है, पर्सन के ऊपर, फैमिली के ऊपर, ठीक है ना। फिर यहां से लेकर के पर्सन से लेकर के बायोस्फीयर तक आ जाए तो कौन है, social pharmacy. और अगर पर्सन से लेकर के बायोस्फीयर तक आ जाए तो social pharmacy, इसके अंदर क्या आता है, ह्यूमनिस्टिक एंड सोशल साइंस, यानी कि मानवतावाद और सामाजिक विज्ञान, ठीक है ना। तो इस तरीके से जो social pharmacy है कहीं ना कहीं समाज से जुड़ा हुआ है। तो ये बता रखा है कि इस तरीके से ये हम लोगों का स्ट्रक्चर है, तो कहां पर कौन सी साइंस लग रही है, इस चीज को शो करने की कोशिश की हुई है। यानी कि एक डिसिप्लिन है, सब्जेक्ट की तरह हम लोग इसको स्टडी कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं। बात समझ में आ रही है, ठीक है ना। तो कुछ खास नहीं था यहाँ पर, फार्मेसी एज ए डिसिप्लिन है ना, social pharmacy as a branch of knowledge, या उसमें क्या क्या बातें हैं, सब जनरल बातें हैं, समाज को देखते हुए बातें हमें याद कर लेनी है और सब चीजें क्या है, कॉमन सी है। Scope of social pharmacy in improving public health, public health को इंप्रूव करने के लिए क्या इसका रोल है, तो social pharmacy as a discipline concerned with the behavioural science. Behavioural ये मेन किस पे फोकस करता है, इंसान के बिहेवियर पे फोकस करता है।
Related to use of medicine by consumer as well as health care professional, यानी कि यहाँ पे दो बातें होंगी कि पेशेंट का बिहेवियर और दवा देने वाले यानी कि डॉक्टर का बिहेवियर क्या है, ठीक है ना, मेडिसिन को लेकर के, ठीक है। तो स्कोप यानी कि यहां पर कौन काम करेगा, फार्मासिस्ट काम करेगा एक तरह से, यानी कि social pharmacy हमको समाज को देख करके सारी चीजें करनी है। Along with behavioural and physiology perspective, यानी कि दृष्टिकोण, पर्सपेक्टिव मतलब दृष्टिकोण, यानी कि अगर हम बिहेवियर और फिजियोलॉजी, हमारा जो आदतें हैं और जो हमारे शरीर के अंदर जो काम चल रहा है किडनी, लिवर और इन सब का, इनके दृष्टिकोण से देखें, related to pharmacy, pharmaceutical administration area like pharmacy management and marketing also a component of social pharmacy. अगर हम बिहेवियर और फिजियोलॉजी को देखें तो देखें उसके दृष्टिकोण से तो और रिलेट करें उसे फार्मेसी से, तो फार्मास्यूटिकल एडमिनिस्ट्रेशन एरिया लाइक, तो यानी कि फार्मेसी मैनेजमेंट और मार्केटिंग, ये दोनों भी कहीं ना कहीं social pharmacy से जुड़े हुए हैं। किसको देखें, बिहेवियर को और <clears throat> फिजियोलॉजी को। तो जो मार्केटिंग है और फार्मेसी मैनेजमेंट है, ये दोनों भी किससे जुड़े हुए हैं, social pharmacy से जुड़े हुए हैं। कहीं ना कहीं जो मार्केटिंग हो रही है, किस चीज़ की मार्केटिंग हो रही है, कौन सी दवाओं की मार्केटिंग हो रही है, समाज के उसके ऊपर क्या फर्क पड़ेगा, है ना, आजकल अंधाधुंध मार्केटिंग हो रही है, तो वो भी जुड़ गया आकर के। The acceptance of innovative patient oriented roles, है ना, ऐसे काम जो कि पेशेंट के इर्द गिर्द रहे हमेशा, for pharmacy, patient oriented role for pharmacy like medication adherence. अब मेडिकेशन एडहेरेंस मतलब क्या होता है, डॉक्टर ने कहा दिन में 3 बार दवा खानी है, कुछ लोग तो दिन में 3 का 3 बार खा लेते हैं, कुछ लोग दिन में 2 ही बार खा पा रहे हैं, किसी वजह से बिजी हैं। तो जो एडहेरेंस होता है मतलब कितना वो अपनी दवाई के लिए सचेत है, या यूं कह ले कितने अपनी दवाई को रेगुलर वे में खा रहा है। जितना रेगुलर खाएगा उतना एडहेयर रहेगा। एडहेयर मतलब होता है, एडहेयर की हिंदी होती है चिपकना, और जितना रेगुलर नहीं लेगा उसका नॉन एडहेरेंस हो जाएगा, ठीक है ना। तो medication adherence, counselling, home medicine review, focus on patient centred role. तो क्या कह रहा है, the acceptance of innovative patient oriented role. अब आजकल क्या हो गया है, सारा सारा काम पेशेंट, मतलब हमको मेन फोकस किसको रखना है, पेशेंट को देखते हुए अपने सारे काम करने होते हैं एक फार्मासिस्ट को। तो patient oriented roles for pharmacy like medication adherence, counselling करनी है उसकी, ठीक है। मेडिकेशन हम चाहते हैं कि वो मेडिसिन जैसे दवाइयाँ दी है वैसा ही खाता रहे, होम मेडिसिन रिव्यू, ठीक है ना, focus on patient centred role. ये सब चीजें कहाँ फोकस कर रही हैं, पेशेंट के ऊपर फोकस कर रही है। तो ये सब चीजें भी कहीं ना कहीं कहाँ से जुड़ी हुई हैं, हमारे पास पेशेंट के हेल्थ से जुड़ी हुई हैं। तो इंप्रूविंग पब्लिक हेल्थ, तो कहीं ना कहीं पब्लिक की हेल्थ से ये सारी चीजें जुड़ी हुई हैं। The information present in social pharmacy is very important to link the clinical and fundamental knowledge taught to the pharmacist. तो क्या कह रहा है, जो इंफॉर्मेशन प्रेजेंट है social pharmacy में, social pharmacy के अंदर जो एक सब्जेक्ट है, जो टॉपिक है, उसके अंदर जो कंटेंट मौजूद है, जो इंफॉर्मेशन मौजूद है, वो बहुत जरूरी है कि लिंक करे क्लिनिकल एंड फंडामेंटल नॉलेज, जो बेसिक नॉलेज है और क्लिनिकल नॉलेज है, उन दोनों को लिंक करके taught to the pharmacist, pharmacist को वो पढ़ाया जाता है, जिससे कि क्या हो, एक पेशेंट का क्या हो, भला हो, उसको बेस्ट मिल सके, सबसे अच्छी चीज मिल सके, जिससे कि वो जल्दी से ठीक हो सके। अब pharmacist is certified to incorporate his her knowledge and social communication skill for improving patient. Pharmacist क्या करता है, अपना जो नॉलेज होता है, ठीक है, अपनी नॉलेज को और सोशल कम्युनिकेशन, जो वार्तालाप है एक पेशेंट के साथ कैसे करना है, इन दोनों को मिक्सअप करता है, जिससे कि पेशेंट की हेल्थ क्या होती है, और भी ज़्यादा इंप्रूव होती है। एक छोटा सा उदाहरण लें, अगर यहाँ पे आप एक पेशेंट से प्यार से बात कर रहे हैं, आप एक पेशेंट से रूडली बात कर रहे हैं, एकदम हाँ हम सब मतलब क्या है, खाओ खाते नहीं हो, ये हो, डांट रहे हो, और एक पेशेंट को बड़े प्यार से समझाते हुए बात कर रहे हो, तो दोनों में फर्क पड़ता है। That is your communication skill, ठीक है ना। तो इंप्रूविंग पेशेंट बिहेवियर, अगर आप इन दोनों चीज़ों को मिक्सअप करते हैं, अपने कम्युनिकेशन स्किल को और अपनी नॉलेज को, तो पेशेंट का बिहेवियर, ट्रीटमेंट के आउटकम्स और डिजीज मैनेजमेंट करने में बहुत ज़्यादा आसानी होती है। तो फिर से अगेन क्या हो जाएगा, हमारी हेडिंग के हिसाब से पब्लिक हेल्थ इंप्रूव करेगी, ठीक है। अब आगे आते हैं role of pharmacist in public health. इसमें तो अंधाधुंध जो लिख पाओ। They provide population based care, है ना, केयर करते हैं। They conduct disease prevention and control program, जो डिजीज को प्रिवेंट करने वाले प्रोग्राम होते हैं और कंट्रोल करने वाले प्रोग्राम होते हैं, in their institutions and community. जो है ना, कहीं पे देखना जब बड़े मतलब होते हैं, क्या कहते हैं, प्रोग्राम चलते हैं गांव में, दवाइयाँ बांटी जाती है, तो वहाँ फार्मासिस्ट ही होते हैं। They develop health education and program within their institutions. ये हेल्थ एजुकेशन और प्रोग्राम को क्या करते हैं, प्रोवाइड करवाते हैं। Concern with the needs of patient, health care professionals, community leaders and the public. यानी कि पेशेंट को देखते हुए, हेल्थ केयर प्रोफेशनल उनको देखते हुए ये क्या करते रहते हैं, अपने हेल्थ केयर एजुकेशन और प्रोग्राम चलाते रहते हैं। They collaborate with state and local authority to address the local and regional health care needs. सामाजिक तौर पे क्या जरूरतें हैं, क्या क्या चीजें चाहिए, क्या बीमारियां हैं, ये आपस में क्या लिंकअप करते रहते हैं स्टेट और लोकल अथॉरिटी के बीच में। They involve in population based research. Population based research, क्या बीमारियां फैली हुई हैं, कौन कितना बीमार है, कौन दवाइयों को लेकर क्या सोच रहा है, कैसी दवाइयां हैं बहुत ज़्यादा मार्केट में, ये सब रिसर्च ये लोग करते रहते हैं। Then initiate campaign for distributing new knowledge. कोई नई चीज़ आ जाती है तो उसको समाज में हमको देनी है, जिससे कि आदमी क्या हो, सचेत हो, तो उसके लिए कैंपेन चलाते हैं। They support legislation, regulation and public policy related to disease prevention and management. ये सपोर्ट करते हैं जो कोई कानूनी चीज आ जाती है, रेगुलेशन आ जाते हैं, कोई पॉलिसी आती है डिजीज को लेकर के कि क्या करना है क्या नहीं करना। जैसे कि मान लो सपोज डेंगू चल रहा है, है ना, तो डेंगू चल रहा है तो वो लोग देखेंगे या फिर क्या करते हैं, प्रोग्राम चलाते हैं कि भाई पानी नहीं भरा होना चाहिए, घर की साफ सफाई करें, या कोई क्या आ गया, कोई कड़े कानून आ गए हैं तो उसको लेकर के लोगों को जागरूक करना। They develop guideline and criteria for formularies. Formulary मतलब जो नेशनल फॉर्मुलरीज हैं, हम लोग पढ़ चुके हैं ना NFI, उसके लिए ये लोग गाइडलाइन और क्राइटेरिया प्रोवाइड करवाते हैं या डेवलप करते हैं। They collaborate with other health care professional to develop treatment guideline. दूसरे जो हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स होते हैं, डॉक्टर्स वगैरह या रिसर्चर्स होते हैं, उनके साथ मिलकर के एक ट्रीटमेंट कैसा होना चाहिए किसी डिजीज के लिए, उसके बारे में भी ये लोग क्या करते हैं, डिस्कस करते हैं और गाइडलाइन तैयार करते हैं। They give positive influence on drug policy. Drug policy के बारे में हम बात कर चुके हैं, ठीक है, उसमें भी इनका रोल रहता है। The policy regarding the control and regulation of psychoactive substance, यानी कि ड्रग पॉलिसी में ज्यादातर किसको हम लोग कंसिडर करते हैं कि ऐसी दवाइयां जिनको लेकर लोग नशा कर लेते हैं। Drug use and outcome as well as other health care at community level. तो ठीक है, ये जब ऐसी जो मतलब सीधी सी बात है, ड्रग पॉलिसी में भी इनका क्या रहता है, इन्फ्लुएंस रहता है। क्यों? क्योंकि दवाइयों का जो नशीली दवाइयां हैं उसका समाज के ऊपर एक बुरा असर पड़ सकता है। Establish and maintain a well qualified pharmacy workforce, ठीक है ना, कोशिश करते हैं कि जो फार्मेसी है, जो उनका सिस्टम है चलने का, वो एकदम वेल मेंटेन्ड और प्रॉपर चले। Establish professional standards and check the procedure. जो फार्मेसी है वो स्टैंडर्ड रूल्स रेगुलेशन के हिसाब से चले और प्रोसीजर सही चल रहे हैं कि नहीं चल रहे उसको चेक करते रहना। They participate in health checkup program. जो हेल्थ चेकअप प्रोग्राम होते हैं उनमें पार्टिसिपेट करते हैं, लाइक डायबिटीज एंड कोलेस्ट्रॉल, ये रूटीन चेकअप चलते रहते हैं शहरों में। They contribute in health promotions and educations like immunization, planning, use of medication, ठीक है ना, जो हेल्थ प्रमोशंस होते हैं, एजुकेशन होते हैं, यानी कि इम्यूनाइजेशन, टीकाकरण जो होता है बच्चों का, फैमिली प्लानिंग, बच्चों हम दो हमारे दो वाला हिसाब, यूज ऑफ मेडिकेशन, दवाइयों का जो यूज है, ओटीसी दवाइयों का जो यूज है या कुछ और तरह की दवाइयां जो लोग इस्तेमाल करते हैं उनको लेकर के ये प्रमोशन करते रहते हैं। They develop, evaluate and document the pharmaceutical care practice. Pharmaceutical care practice है ना, यानी कि दवाइयों को सावधानी से इस्तेमाल करना, ठीक है, और जो दवाइयां डॉक्टर ने दी हैं ये नहीं कि आपने नीचे रख दी है, किसी कोई बच्चा है उसने उसको खा लिया या पी लिया, तो फार्मास्यूटिकल केयर प्रैक्टिस इसके बारे में भी ये क्या करते हैं, they develop, evaluate and document, ये करते रहते हैं किस तरीके से फार्मास्यूटिकल केयर प्रैक्टिस की जा सके। They evaluate and document the research for improvising all pharmaceutical care. ये इवैल्यूएट करते हैं, डॉक्यूमेंट बनाते हैं और रिसर्च करते हैं इंप्रूव करने के लिए जितना भी फार्मास्यूटिकल केयर है, ठीक है ना, उसको इंप्रूव करने के लिए ये लोग काम करते रहते हैं। They design and regulate drug distribution system with drug storage and disposal. They design and regulate, ये डिजाइन करते हैं और रेगुलेट करते हैं ड्रग डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम, ड्रग का डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होना चाहिए विद ड्रग स्टोरेज, उनको स्टोरेज कैसे करना है, कहाँ करना है, और उनका डिस्पोजल कैसे होना चाहिए। ऐसा नहीं कि फेंक दिया कचड़े में, ऐसा नहीं होना चाहिए। कचड़े में फेंक दिया, पता लगा किसी जानवर ने खा लिया, उसकी मौत हो सकती है।
The formulated and manufactured good quality of medications, ठीक है, the formulated and manufactured good quality मतलब जो मेडिसिन होनी चाहिए वो गुड क्वालिटी की होनी चाहिए। इनिशिएट इन रिसर्च, अगर कोई रिसर्च होती है तो उसमें ये लोग क्या करते हैं, इनिशिएट करते हैं। तो ये तो थी बातें हमारे किसके बारे में, introduction to social pharmacy. कुछ खास नहीं है, एक फार्मासिस्ट या फिर हम सीधी बात ये कह सकते हैं एक फार्मासिस्ट का समाज के लिए क्या रोल है, बस वही बातें दिमाग में रखेंगे तो इसको पढ़ने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। कुछ खास नहीं है यहाँ पे, 1 मार्क्स क्वेश्चन लागे भी कुछ खास चीजें नहीं है, यहाँ से तुम्हारे ज़्यादातर 2 मार्क्स 3 मार्क्स वाले क्वेश्चन ही बनते हैं, ठीक है ना। तो ये तो जान लिया हम लोगों ने। तो चलो थोड़ा सा हम और किसके बारे में जान लें, ऐप के बारे में जान लेते हैं। तो अब जान लेते हैं mind nurture ऐप के बारे में, क्या है ये ऐप, ठीक है ना। YouTube पे आपको केवल क्या मिलता है, लेक्चर और नोट्स, और बाकी चीजें हम YouTube पर आपको प्रोवाइड नहीं करा सकते, कुछ रेस्ट्रिक्शन है, उतना काम नहीं कर सकते। जो मैं मेन प्रैक्टिस कराना चाहता हूं आप लोगों को एग्जिट एग्जाम के लिए, किसके लिए, खासकर एग्जिट एग्जाम के लिए, और जो तुम्हारे एमसीक्यू क्वेश्चन आते हैं किसमें, d pharm में, उसके लिए जो मेन तैयारी कराना चाहता हूं मैं, वो आपको इसी ऐप पर मिलेगी, उसको मैं YouTube पे नहीं करा सकता, ठीक है ना। तो जो ऐप का लिंक है डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। ऐप में आपको क्या क्या मिलने वाले हैं, लेक्चर और नोट्स बिल्कुल वही मिलेंगे जो YouTube पर थे, ठीक है। और उसके अलावा 1 marks, 2 marks, 3 marks, 5 marks question जो आपके एग्जाम में आते हैं उस पैटर्न के ऊपर बेस्ड क्वेश्चंस मिलेंगे और उनके आंसर्स मिलेंगे। 1 मार्क्स क्वेश्चन जो तुम्हारे d pharm में आते हैं उसमें 10 क्वेश्चन होते हैं एमसीक्यू के और 10 क्वेश्चन होते हैं फिल इन the blanks. अब ये कहां से कौन से इंपॉर्टेंट एमसीक्यू हैं, कौन से इंपॉर्टेंट फिल the blanks हैं, इसकी तैयारी इस ऐप में जो ये वाला पार्ट होगा एमसीक्यू वाला और फिल the blanks वाला, यहां पर तुमको ढेर सारे क्वेश्चंस मिलेंगे लगाने के लिए, प्रैक्टिस के लिए, ठीक है ना। लाइव क्लास होगी, यानी कि जो चैप्टर्स हमारे यहाँ पर खत्म होते जाएंगे, मैं एक शेड्यूल जो बना हुआ है उसके हिसाब से लाइव क्लास आता रहूंगा और लाइव क्लास आप लोगों को मिलती रहेगी। और सबसे बड़ा प्लस पॉइंट क्या है, रूटीन टेस्ट होने वाला है। d pharm और एग्जिट एग्जाम के ऊपर बेस्ड यहां पर क्या होने वाला है, रूटीन टेस्ट। टेस्ट का पैटर्न क्या रहेगा समझ लो। जैसे मान लो चैप्टर नंबर 1 तुम्हारा खत्म हुआ, ठीक है, फिर चैप्टर नंबर तुम्हारा 2 खत्म हो गया, इसका भी टेस्ट हो गया T1, इसका टेस्ट हो गया T2, फिर एक कंबाइंड टेस्ट होगा T1 plus T2, यानी कि इन दोनों चैप्टर का मिला करके। फिर मान लो चैप्टर थर्ड भी खत्म हो गया, फिर एक कंबाइंड टेस्ट होगा T1, मतलब चैप्टर नंबर 1 प्लस 2 प्लस 3, इन तीनों को मिला करके एक टेस्ट होगा। ये जो बार बार हम रूटीन में टेस्ट लेते जाएंगे, ऑटोमेटिक तुम्हारी d pharm और एग्जिट एग्जाम की तैयारी होती रहेगी। कुछ नहीं करना है, इस ऐप के सिर्फ फायदे ही फायदे हैं, ठीक है ना। ऐप, ठीक है ना, सिर्फ कितने में अवेलेबल है ये ऐप, 1100 में, कितने में अवेलेबल है? 1100 में अवेलेबल है, ठीक है। एक फीस देखी जाए तो महीने का तुमको 92 रुपीज भी नहीं आता है। एक फीस को अगर कंपेयर करें जो आपकी कॉलेज की फीस है उसके कंपैरिजन बहुत ही लो कॉस्ट फीस है इसकी, ठीक है ना। ये रखी इसीलिए गई है ताकि हर बच्चा इसको इजीली अफोर्ड कर सके। और ये सारे बेनिफिट्स जो आपको इस ऐप में मिलने वाले हैं, ठीक है ना। तो लेक्चर और नोट्स, जिनको लगता है कि हमारा लेक्चर नोट्स से काम हो जाएगा वो लोग यूट्यूब पे आराम से लेक्चर नोट्स मिलते रहेंगे। जिनको लगता है हमें और अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, हमें एग्जिट एग्जाम की बहुत सारी प्रैक्टिस करनी है, हमें d pharm की बहुत ज़्यादा प्रैक्टिस करनी है, एमसीक्यू लगाने हैं ढेर सारे, इंपॉर्टेंट एमसीक्यू कौन से हैं, important 1 marks, 2 marks, 3 marks, 5 marks question कौन से हैं, टेस्ट कैसे दिया जाएगा, ये सब तैयारी करने के लिए आपको कहाँ आना पड़ेगा? Mind Nurture ऐप पे आना पड़ेगा, जो कि प्ले स्टोर पे मौजूद है या इस लेक्चर के लिंक में इसका डिस्क्रिप्शन भी दे रखा है, ठीक है ना। तो डिस्क्रिप्शन में ऐप का लिंक और नोट्स का लिंक तो रहेगा ही रहेगा, लिखा हुआ है, नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया होता है हर लेक्चर के। यूट्यूब पे जितने भी लेक्चर हैं उसके हर लेक्चर पे क्या रहेगा, लिंक दिया हुआ रहता है किसका, लेक्चर का, ठीक है। और इन सबसे ज्यादा जरूरी बात, रिवीजन करना है। क्या करना है? रिवीजन। बिना रिवीजन के कुछ नहीं होगा, तो रिवीजन करते रहें, पढ़ते रहें और आगे बढ़ते रहें। All the best.